आज का टॉपिक है पर्सोनिफिकेशन, पर्सोनिफिकेशन का मतलब होता है मानवी करन, यानि पर्सन से बना मानव और उसका मतलब होता है मानवी करन, पर्सोनिफिकेशन एक्षुल में होता क्या है, एक लिट्रेरी डिवाइस है, जो कि प्रोज यो पर्ट्री में यूज की जाती है अगर हम यूज करते हैं तो उसमें क्या होता है कि अगर कोई भी non-human beings है यानि कोई मानव नहीं है birds हो सकता है या फिर वो inanimate object यानि कि non-living beings भी हो सकता है और abstraction का मतलब होता है जो की जैसे honesty है abstract noun जिसको आप कह सकते हो जो दिखाई नहीं देटा जिसे हम छूँ नहीं सकते हैं सिरफ feel कर सकते हैं जैसे honesty ठीक है तो ऐसी चीजों को जैसे देखिए personification treats abstraction मतलब जिसकी कोई मूरत नहीं है और inanimate objects यानि जो non-living beings होती है उनको ऐसे as if का मतलब होता है मानो की they were even ऐसे treat किया जाता है उनको जैसे कि वो मानव हो उनको मानव की quality दे दी जाती है emotions दे दी जाते है मानव की characteristics दे दी जाती है तो वो हलंकि मानव होते नहीं है जैसे कि अगर हिंदे में बात करें कि मेग आये बड़े बंधन के तो मेग जो है बादल जो है वो एक natural nature का object है और उसको हमने क्या बोल दिया उसको हमने का कि बंधन के संवर के आये है और बंधन यह जो है वो एक मानव की quality होती है ना कि बादलो की तो इस तरीके से अगर जब quality दी जाती है तो वो हो जाता है personification उसमें personify किया गया है make को बादल को ठीक है तो हम example से इसे और clear कर लेते हैं अब example देखिए पहला example हमारा है the moon wailed her face अब देखो moon के लिए हमने यहाँ pay pronoun use किया है her जो कि हम women के लिए use करते है sun के लिए हम use करते है his ठीक है तो अब moon क्या है एक natural object है और उसमें क्या हमने लिखा well का मतलब होता है गुंगत डाल लेना तो the moon wailed her face अपने चैरे को गुंगत से ढख लिया गुंगत डाललीय अपने चैरे पर तो देखिए जो गुंगत डालने का काम होता है वह woman को होता है अब woman के इसको personify किया गया है the moon लिट्रेरी डिवाइस है तो यह यहां पे हो गया आपका पर सॉनिफिकेशन दूसरा देखें experience is the best teacher यहां पे आप देखो experience एक abstraction है abstract noun है abstract noun क्या होता है जिसे हम ना तो देख सकते हैं और ना ही हम छू सकते हैं अब experience क्या है एक feel करने का अनुभव करने का ही है experience में देखो आप जिसको experience है उस person को देख सकते हो लेकिन experience को नहीं देख सकते हो experience को क्या बता दिया गया है best teacher और teacher कौन हो सकता है teacher तो एक human being हो सकता है तो यानि experience को किसकी quality दे दी गई है teacher की यानि एक man की ठीक है मैं या वुमेन कोई भी हो सकता है तो एक human being वीकन से तो यह यहाँ पे experience को personify किया गया है क्या कहका best teacher तो personification हो गया यहाँ opportunity भी इसी तरीके का ही एक example है opportunity knocks at the door but once opportunity एक ही बार दर्वाजा खट-कट आती है तो दर्वाजा खट-कट आने का काम कोन करता है दर्वाजा खट-कट आने का काम भी एक person करता है तो opportunity को किसकी quality दे दी गई है knock करना यानि वो क्या कर सकती है knock कर सकती है दर्वाजे को जो कि एक मानव कर सकता है ठीक है gently weeps वो क्या करती है darkness दीरे से रोती है in rainy tears in the form of rain drops यानि कि बारिश की बुंदों के रूप में वो रोती है तो रोने का काम किसका हो सकता है रोने का काम एक मानव कर सकता है तो human being की quality दे दी गई है darkness को तो यहाँ पे another personification है next देखो the moon comes, moon आता है every night, rose और किस लिए to peep, peep का मतले मतले है जहाकना, moon बादलों के बीच में से जहाकता है the moon comes every night to peep, जहाकने के लिए आता है तो जहाकने का काम again human being का है वो quality दी गई है किसको moon को तो इस तरह से जब आपको किसी भी natural object को या फिर किसी abstraction को या किसी bird animal को जैसे हम क्या दे पत्ते नाचते हैं, हवा चल रही है हलाकि वास्ता में वो हो नी रहा होता है लेकिन हवा चल रही होते हैं और हम कहा दे कि पत्ते नाचते हैं या हम कहें full मुस्कुराते हैं तो ऐसे जब दिया जाता है तो वो एक personification हो जाता है आप कुछ example से यह देखते हैं कि क्योंकि बच्चे अकसर confused हो जाते हैं कि metaphor है या personification तो एक दो example से वो समझ लेते हैं metaphor और personification में क्या difference रहता है देखिए metaphor में हमेशा ऐसा नहीं होता है कि non living being को जो है वो living being की दी जाती है कोई भी quality लेकिन personification में always ऐसा होता है तो आप example के तो इसको समाझ जिएगा सिवाजी was the lion of the field यहाँ पे quality lion की किसको दी गई है सिवाजी को जो कि एक human being है human being को क्या बता दिया गया है the lion तो यानि कि उसे ही lion बता दिया गया है यहाँ metaphor में क्या होता है कि हम एक quality एक की quality को दूसरे पर transfer कर देते हैं उसको वही बता देते हैं यानि उसको नाम यह नदर दे देते है शिवाजी को यहाँ पे लॉइन बता दिया गया है तो यह metaphor हो गया अगर हमने इसे यह कहा गया होता कि शिवाजी was as a lion तो फिर वह से मिली हो जाती ठीक है तो यहाँ पर यह क्या हो गया metaphor हो गया है ठीक है next देखिए love is blind यहाँ पर love एक abstraction है ठीक है abstraction मतलब लव को फिर touch नहीं कर सकते हैं नहीं हम देख सकते हैं जरब feel कर सकते हैं यह feeling emotions वयादा है blind किसकी quality होती है blind होना आखे होना यह किसकी quality होती है human being की love को किसके quality दे दीगी है human being की तो यह आपका एक personification हो गया है यहाँ देखिए his love is a rose rose क्या है rose एक फिर वो ही natural object है तो इसमें देखिए his love उसका love एक rose है ठीक है तो यह क्या हो गया एक metaphor हो गया अगर इसे का गया होता कि his love is like a rose तो वो similarly हो जाता यहाँ पर like और as का use करते ही similarly हो जाता तो यह हमारा हो गया यहाँ पर metaphor तो आपने देखा कि his love यहाँ पर obsession तो हो गया लेकिन इसे quality human की नहीं दे गई है यहाँ human being की quality दे गई है तो दोनों का difference यह हो गया next देखो he has a heart of stone अब he already मानव है human being है उससे क्या का है कि उसका जो दिल है वो पत्थर का है तीक है उससे यह नहीं का गया कि his heart is as a stone ऐसा नहीं बोला as a stone होता तो वो से मिली हो जाता लेकिन उसे उसके दिल को पत्थर का ही बता दिया गया है इसका मतलब यह हो गया metaphor तो यहां पर human being को human being का ही यहां दिया गया है comparison किया गया है metaphor में हमेशा indirect comparison देता है the moon smile behind the clouds moon जो है clouds के बीच में से smile किया again moon है moon जो है वो फिर natural object है smile करना जो है personification है person की quality है और cloud के पीछे से उसने मुश्कुराया मतलब यहां पर personification है आपको यह clear हो गया होगा कि personification और metaphor में difference क्या है इससे पहले हमने metaphor और similar difference भी कुछ examples के साथ previous वीडियो में कर रखा है as an answer allitation and consonants के बारे में भी हमने इसकी एक वीडियो बना रखी है तो आप वो जरूर देख लीजेगा